Hey guys, welcome back to my channel happy hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो Happy Hours में आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी, बढ़िया, सबकी फेवरेट रेसिपी जो कि है rasmalai. और आप इसको इंस्टेंटली बना के तैयार कर सकते हैं। अचानक से कोई घर पर मेहमान आ जाए तो आप इसको तुरंत झटपट से बना के तैयार कर सकते हैं। और एक ट्विस्ट के साथ आज हम इसको बनाने वाले हैं, क्योंकि हम इसको आज बनाएंगे कस्टर्ड वाली rasmalai. तो आपको कस्टर्ड का टेस्ट भी आने वाला है और rasmalai का टेस्ट भी आने वाला है। बहुत ही टेस्टी ये बनती है और मज़ा आ जाएगा इन गर्मियों में इसको आप खाएंगे ना। और होली भी आ रही है तो होली पे आप इसको बना सकते हैं, फेस्टिवल्स के लिए भी बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो custard rasmalai बनाने के लिए मैंने लिया है ये आधा किलो वाला दूध का पैकेट आता है ना, तो फुल क्रीम मिल्क है ये, क्योंकि हमें इसमें अच्छी एक रबड़ी वाला थिकनेस चाहिए होता है तो हमको क्या करना है, फुल क्रीम मिल्क ही यूज़ करना है। तो ये मिल्क मैंने इसमें ऐड कर दिया है और दूध को अब हमने बॉयल आने तक सबसे पहले पका लेना है। तो बॉयल आने तक इसको पका लेते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं दूध में जो है बॉयल आना स्टार्ट हो गया है और साइड्स में ना ये सारा मलाई जैसा जमना स्टार्ट हो गया है। तो आपने क्या करना है, जब इसको चलाएंगे तो साथ-साथ आपने इस मलाई को भी निकाल निकाल के इस दूध में ही मिक्स करते जाना है। इससे क्या होगा, दूध की थिकनेस बहुत अच्छी रहेगी। तो एक बात का आपने और ध्यान रखना है कि जो भी आप इसमें दूध यूज़ करेंगे वो कच्चा दूध ही यूज़ करेंगे, पहले से उबला हुआ दूध को आपको नहीं यूज़ करना है, क्योंकि उसमें मलाई जमी होती है और उससे चिकनाई आ जाती है और जब आप कुछ भी बनाएंगे तो वो बिल्कुल ऑयली ऑयली हो जाएगा, क्योंकि पके हुए दूध से घी रिलीज़ होता है। तो यहाँ पे दूध जो उबल गया है, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इलायची पाउडर। अगर आपके पास इलायची पाउडर ना हो तो आप दो इलायची को क्रश करके इसमें ऐड कर सकते हैं। गैस की फ्लेम को मैंने यहाँ पे ऑन ही रखा हुआ है और अच्छी हाई फ्लेम पे ही दूध मैं बॉईल कर रही हूँ। और देखिए बॉईल आना भी स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा कलर ऐड करेंगे। तो कलर के लिए या तो आप केसर यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे येलो फूड कलर ऐड किया है। तो इन दोनों चीज़ों को ऐड करने के बाद हमने इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना है। और अब हमने इसको बीच-बीच में इसी तरह से चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेना है। और ये जो साइड में जितना भी इकट्ठा होता जाएगा मलाई, उसको निकाल निकाल के हमने वापस से इसी दूध में मिक्स करते रहना है। इस दूध को हमने तब तक पकाना है जब तक ये पक के बिल्कुल हाफ नहीं हो जाता, यानी कि हमने आधा किलो दूध लिया है तो ये बिल्कुल उसका पक के आधा ढाई सौ ग्राम के करीब नहीं बच जाता, तो तब तक इसको पका लेंगे। इससे क्या होगा, दूध में अच्छी थिकनेस आ जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने दूध को पका लिया है और थिकनेस देख रहे हैं आप बीच-बीच में इस तरह से देखिए रबड़ी जैसा भी पीसेस आ रहे हैं, यानी कि अच्छी थिकनेस में ये मिल्क जो है पक गया है। और इस स्टेज पे मैंने अभी गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है, क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि हमने यहाँ पे ऐड करनी है शुगर, तो शुगर हम ऐड करते हैं तो कई बार क्या होता है दूध फट जाता है, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पे हम ऐड करेंगे शुगर, तो आप क्वांटिटी के अनुसार चीनी को ऐड करें। मैं यहाँ पे चार चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ, चार बड़े चम्मच चीनी। इसको हमने एक बार मिक्स कर लेना है।
अच्छे से थोड़ा सा चीनी को मिक्स कर देते हैं और वापस से गैस की फ्लेम अब मैं ऑन कर रही हूँ और अब हमने इसको पका लेना है शुगर डालने के बाद, ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। तो जब तक चीनी इसमें अच्छे से घुल नहीं जाती तब तक के लिए इसको पका लेंगे। चीनी जो है अच्छे से घुल गई है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स, जिसमें मैंने लिया है थोड़ा सा पिस्ता, बादाम और काजू। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इनको मैं थोड़े-थोड़े ऐड कर रही हूँ और थोड़े से मैं गार्निशिंग के लिए बचा लूँगी, क्योंकि जब हम सर्व करते हैं ना ऐसी चीज़ें तो उसके ऊपर अगर हमने थोड़ा सा इस तरह से ड्राई फ्रूट स्प्रिंकल किए हो ना तो बहुत अच्छा लगता है, खाने में भी टेस्ट बढ़िया आता है और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है। इन ड्राई फ्रूट्स को मैंने एक मिनट के लिए दूध में पका लिया है और अब हम इसमें फ्लेवर देने वाले हैं एक ट्विस्ट वाला, जो कि है कस्टर्ड। तो मैंने यहाँ पे बटर स्कॉच लिया है फ्लेवर, आप अपनी पसंद के फ्लेवर भी ले सकते हैं। तो अब मैंने क्या किया है कि दो चम्मच कस्टर्ड को मैंने इस तरह से देखिए दूध में घोल लिया है। ठीक है, नॉर्मल दूध यूज़ किया है, उसमें मैंने इसको अच्छे से घोल लिया है ताकि कोई लम्स ना रहे। अब गैस की फ्लेम को लो पे रखा है और लगातार चलाते हुए ये कस्टर्ड वाला मिश्रण मैं इसमें डाल रही हूँ। तो ये कस्टर्ड का घोल इसमें डाल देंगे और गैस में हमने बिल्कुल लो रखना है इसको। और अब हमने इसको लगातार चलाते हुए मिक्स करते रहना है, क्योंकि कस्टर्ड के लम्स बन जाएंगे अदरवाइज़ अगर आप नहीं चलाएंगे। और थोड़ी देर में ही आप देखेंगे इसमें थिकनेस आनी स्टार्ट हो जाएगी। तो दो मिनट के लिए मैंने इसमें दूध में कस्टर्ड को पका लिया है और आप देख सकते हैं थिकनेस आनी स्टार्ट हो गई है, अच्छी थिकनेस पे ये आ गया है। इसको हमने ना बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, गाढ़ा नहीं बनाएंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ा और गाढ़ा हो जाएगा। तो इस चीज़ का आप बिल्कुल ध्यान रखें, कंसिस्टेंसी जो होनी चाहिए इतनी ही होनी चाहिए। अब हमने इसको और दो मिनट के लिए बस पका लेना है ताकि दूध के साथ custard powder अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए custard powder जो है बहुत अच्छे से दूध में पक गया है। थिकनेस देखिए इस तरह की होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, क्योंकि इतनी थिकनेस पे अब ये थोड़ा सा डार्क भी हो जाएगा। तो अब हम इसे और नहीं पकाने वाले हैं और अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको हमने एकदम चिल्ड वाला ठंडा कर लेना है। पहले आप इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लें, उसके बाद आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं। तो क्योंकि हम आज एक इंस्टेंट वाली rasmalai बनाने वाले हैं तो हमने उसके लिए ले लिया है ब्रेड। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और झटपट से rasmalai बनके तैयार हो जाती है। और यकीन मानिए इसका टेस्ट भी वैसे ही आता है जैसे कि आप मार्केट से rasmalai खाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। अब मैंने ले लिया है एक ये किनारी वाला ग्लास, इस तरह से देखिए, जिसके अच्छे से किनारी एकदम शार्प रहती है। इस तरह का ग्लास यूज़ नहीं करेंगे, कुछ इस तरह का। अगर आपके पास कटर हो तो आप कटर भी यूज़ कर सकते हैं। और अब ब्रेड का हमने पीसेस कट करने हैं, तो ये देखिए इस तरह से गोल शेप में मैं पीसेस को कट कर रही हूँ। तो ये देखिए इस तरह से आपको पीसेस कट कर लेने हैं। आप चाहें तो छोटे-छोटे एक ब्रेड में से दो पीस भी निकाल सकते हैं। और ये जो बाकी की ब्रेड बचेगी ना, इसको आप बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करें। आप इससे बहुत सारे स्नैक्स बना सकते हैं, ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। तो अब ये सारी ब्रेड्स में से मैं इस तरह से पीसेस सबसे पहले कट कर लेती हूँ और उसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो ये पीसेस कट कर लेंगे।
तो करीब वन आवर हो गया है, मैंने इस मिक्सचर को ठंडा करके फ्रिज में रख दिया था और अच्छा चिल्ड अब ये हो गया है। और थिकनेस देखिए, ये देखिए ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा थिक हो गया है, तो कितना बढ़िया लग रहा है। इस स्टेज पे आप क्या कर सकते हैं, इसको कुल्फ़ी की तरह भी जमा सकते हैं, कुल्फ़ी भी बना सकते हैं आप इसकी, बहुत टेस्टी लगती है, वो भी ट्राई करिएगा। तो अब हमने जो ब्रेड के पीसेस कट करे थे ना, उनको इस तरह से इसमें डिप करेंगे और इस तरह से अच्छे से इसको पूरा कोटिंग कर लेंगे। तो ये दो तीन पीसेस पे मैं कोटिंग कर रही हूँ अच्छे से इस रबड़ी की। ये देखिए इस तरह से अच्छे से डिप कर लेना है आपने इसको। इस तरह से जो ये मिल्क है इसमें बहुत अच्छे से ऑब्जॉर्व हो जाता है और ब्रेड में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं इसको निकाल रही हूँ सर्विंग प्लेट में, तो जिसमें भी मैं सर्व करने वाली हूँ, तो इस तरह से इन पीसेस को सर्व करने के लिए निकाल लेंगे। और इतना जो हमने ये रबड़ी बनाया ना, इसमें से आप आसानी से 10 से 12 पीसेस बना सकते हैं। आराम से आप 4 से 5 लोगों के लिए इसको बना के तैयार कर सकते हैं। तो ये मैंने इस तरह से देखिए प्लेट में निकाल लिया है। अब थोड़ा सा ये कस्टर्ड रबड़ी मिल्क मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ, जिससे और भी बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो एट लास्ट मैं इसके ऊपर स्प्रिंकल कर रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट्स जो मैंने कट करके रखे हुए थे। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है ड्राई रोज़ पेटल, तो ये मेरे पास रखा हुआ था, तो इसको भी मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ। इससे देखने में भी बहुत सुंदर लगता है और टेस्ट भी इसका बहुत ही अच्छा आता है। तो तैयार है हमारी bread custard rasmalai. तो आप जब भी ये rasmalai बनाएं ना, तो इनको सर्व करने से पहले अच्छे से ठंडा कर लें फ्रिज में, क्योंकि ठंडा ठंडा इसको खाने में बहुत मज़ा आता है, बहुत टेस्टी लगती है। तो तैयार है हमारी इंस्टेंट वाली bread custard rasmalai. अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो जल्दी से कर दीजिए channel को सब्सक्राइब, क्योंकि बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ आपको मेरे channel पे मिलने वाली है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy hours में नई रेसिपी के साथ। तब तक मैं करने वाली हूँ इस रबड़ी को एंजॉय। Thanks for watching.